जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, मैं आज आपको पढ़ा रहा हूं 29/8/2022 का शिफ्ट नंबर 1। साथ ही साथ इसकी पीडीएफ मैं TELEGRAM में डाल देता हूं, तो आप वहां से उसको देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। पहला क्वेश्चन कहता है, यदि एक बेलन की त्रिज्या 10% बढ़ा दी जाए और ऊंचाई 40% कम कर दी जाए तो बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी आएगी? तो पहले तो आप ये जानो कि बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता क्या है, यानी 2 पाई आर एच। तो इफेक्ट आपको आर और एच पे पड़ेगा, यानी दो वैल्यू पे पड़ेगा। अब ये दो वैल्यू पे आपका इफेक्ट है। इसमें आप चाहो तो ये फॉर्मूला लगा लो, कौन सा, कि sir x plus y x y upon hundred, क्योंकि यहां दो वेरिएबल हमारे चल रहे हैं और यहां पर दो ही वेरिएबल का मुद्दा भी है। कहता है बेलन की त्रिज्या को 10% बढ़ा दो तो प्लस का 10, ऊंचाई को 40% कम कर दो तो माइनस का 40, दोनों का गुणा जो होगा वो 400 बटा 100, तो मैं लिख देता हूं। यानी एक तरीके से देखोगे 44 में 10 गया, माइनस का 34% आंसर आ जाएगा। तो इसके जो इफेक्ट पड़ेंगे वो 34% का पड़ेगा। This is the fast process. लेकिन अगर आपको और बेहतर समझना है तो फिर समझो कैसे। कहता है 10% त्रिज्या बढ़ा दी गई, तो 10% का मतलब होता है 1/10, यानी पहले त्रिज्या 10 थी और आज त्रिज्या 11 हो गई। इसका अर्थ तो यही हुआ ना, पहले त्रिज्या 10 थी, आज त्रिज्या 11 हो गई। और ऊंचाई 40% कम कर दो, 40% का मतलब 2/5, पहले ऊंचाई 5 थी, आज 2 कम कर दिया तो ये 3 हो गई। पहले ऊंचाई 5 थी, आज 2 कम किया तो ये 3 हो गई। प्यारे दोस्तों, अब यहां गुणा कर लीजिए, गुणा कर लीजिए, ये 50 आ जाएगा और ये हमारा 33 आ जाएगा। दोनों का अंतर 17, तो 50 से 33 हो रहा तो कम हो रहा है, किस पे देखोगे, 50 पे देखोगे, और गुणे 100, यानी कमी हो रही है, और ये कितने 34% की हो रही है। ये अपना दूसरा तरीका हो गया। अगर आप तीसरे तरीके की ओर जाओगे तो 100 मान लो भाई बेलन का।
क्या वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल 100 है, 10% बढ़ाया तो 110 भी 40% कम कर दो और उसके बाद डिसाइड कर लो। क्लियर है? पहला क्वेश्चन हर एक मासूम से बच्चे को क्लियर। दूसरा क्वेश्चन बेस्ड ऑन फॉर्मूला, यानी आपको प्यारे दोस्तों फॉर्मूला मालूम है तभी बना पाओगे। कहता क्या है, यदि टी किसी धनराशि को निरूपित करता है, एम वर्षों की संख्या को निरूपित करता है, पी ब्याज दर को निरूपित करता है, ऐसी भाषा का प्रयोग कर रहा है। अच्छी बात है। हमने बचपन से अभी तक ये पढ़ा है कि अमाउंट यानी मिश्रधन principal plus one by R by hundred whole power N, ये हमारे ब्लड में है और हमने यही पढ़ा है कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए। अब हम क्वेश्चन पे प्रकाश डालते हैं। कहता है चक्रवृद्धि ब्याज को, अब सीआई क्या होगा? कंपाउंड इंटरेस्ट जो होता है वो अमाउंट यानी मिश्रधन माइनस प्रिंसिपल को कहते हैं। अब अमाउंट, अमाउंट के लिए ही ये फॉर्मूला बना है। अब फॉर्मूले में टी किसी धनराशि को निरूपित करता है, यानी टी टाइम को नहीं, पी यानी प्रिंसिपल को टी निरूपित करता है, तो टी ऐसे लिखेंगे, समझे नहीं? बोलो हाँ। वन प्लस आर, अब एम वर्षों को निरूपित करता है और पी ये ब्याज दरों को, यानी आर जो है वो पी कहला रहा है यहां पर, जैसा बोलेगा वैसा लिखेंगे, और एम हमारे ईयर को डिनोट कर रहा है। और मेरे भाई अब ये प्रिंसिपल घटाना होता है, लेकिन यहां पर जो मूलधन है वो टी बोल रहा है, यानी पी की जगह टी चिपकाएंगे, समझ गए? यानी उसने कुछ किया नहीं है, उसने इन्हीं वेरिएबल के साथ, जैसे जनरली प्रिंसिपल को पी बोलते हैं, कहता भैया प्रिंसिपल को पी नहीं हम टी बोलेंगे, जो करना हो कर लो, समझ गए? तो बच्चा जल्दबाजी में इस क्वेश्चन को गलत करेगा। Right answer of this one, match कर लो जो मैच कर जाए, टी वन प्लस पी इतना, ठीक है, ये आंसर होगा। और यहां चार की जगह वो डी ऑप्शंस लिखा होगा, ठीक है, समझ गए ना? तो ये हमारा आंसर है, T one plus P by hundred whole power M minus का टी। क्वेश्चन नंबर तीन कहता वर्ग के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? अब वर्ग तो आपको आता ही होगा बनाना, कुछ ऐसा होता है। देखिए इसको देखने से कई चीजें हमें क्लियर होती है। सर क्या क्या? देखो कहता है पहले सभी कोण बराबर होते हैं, बिल्कुल, यानी सभी हमारे 90 99 होते हैं, ये ट्रू है। सभी भुजाएं समांतर होती है, नहीं, यहां पर हम श्योरिटी नहीं कह सकते कि ऑल साइड्स आर पैरेलल।
अब कुछ बच्चा हमसे ये कहेगा सर जी ये तो बिल्कुल सीधे सीधे दिख रहा है, ये भी सीधे सीधे दिख रहा है, ठीक है। बच्चा कह रहा है तो ये पॉइंट हमारा रोम्बस यानी समचतुर्भुज में होता है। समझ में आया? ये पॉइंट किस में होता है? समचतुर्भुज में होता है। तो इस पॉइंट को रोकेंगे। कहता है विकर्ण बराबर होते हैं। अच्छा, ये जो समांतर होते हैं इसको डी फॉर डाउट लिखते हैं, ये ध्यान रखना। विकर्ण बराबर होते हैं, ये तो क्लियर है कि विकर्ण हमारे बराबर होते हैं, यानी D1 is equal to D two भी होता है। और सभी भुजाएं बराबर होती है, सभी भुजाएं बराबर होती है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, और डी फॉर डाउट में। अब कहीं पर भी देखो, थोड़ा सा देखा जाता है, कहीं पर भी ऑप्शन में ए बी सी डी चारों के चारों ऑप्शंस ट्रू तो नजर नहीं आ रहे, नजर फिर आप यही आएंगे, कौन सा? ए सी डी, ए सी डी ये है, ए सी डी ये है। पहले बोलो हाँ। देखो कुछ चीजों को समझा जाता है, जैसे सभी भुजाएं बराबर होती है तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, विकर्ण बराबर होते हैं सम, स्क्वायर के, ये भी हंड्रेड परसेंट, यानी सी और डी तो ऑप्शन में होना चाहिए, सी डी यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां है। अब बात आती है पहले, अब बात आती है ए और बी में किसको चॉइस करना, तो ए को चॉइस करेंगे। क्यों? क्योंकि सभी कोण बराबर होते हैं, ये श्योर है 90 डिग्री, तो राइट आंसर इसे बोलेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? इन चीजों को हमें जानना चाहिए। मीनू अकेले किसी कार को 16 दिन में कर सकती है, मीनू किसी कार को 16 दिन में, उसी कार को सिमी, उसी कार को 12 दिन में। बहुत अच्छी बात है। कहता है यदि राज उसके साथ कार में शामिल हो तो तीनों एक साथ मिलकर 4 दिन में, यानी ये दो लोग काम कर रहे थे, अब राज भैया कहते हैं हमको भी शामिल कर दो, तो मीनू सिमी के साथ राज भैया आ गए और कहते भैया हम तो 4 दिन में निपटवा देंगे तीनों लोग मिलकर, ठीक। तो हमसे कह रहा राज अकेले उस काम को कितने दिन में कर लेगा। अपना ट्रेडिशनल तरीका, एलसीएम ऑफ दिस वन, बारह चौक अड़तालीस ले लो, सोलह तेरह अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, चार से भाग दोगे तो बारह बार में, यानी मीनू की क्षमता 3, सिमी की 4, तो राज भैया की क्षमता 5 हो गई, क्योंकि सभी का योग 12। अब इसी 5 से भाग दोगे तो अड़तालीस बटा पांच।
यही इसका आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो सही आंसर है वो 48 बाई फाइव होगा। क्लियर ना दोस्तों? आप लोगों से थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए, आप सेशन को कोशिश करो एक दो ग्रुप में शेयर करने की, जिससे कि हम ये 99 सेट आपको मोहब्बत से पढ़ा दें। बाकी जैसी आपकी श्रद्धा, ठीक है, पढ़ाएंगे तब भी। दिए गए बारंबारता बटन की माध्यिका ज्ञात करो। अब ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है, बच्चा इसको तैयार नहीं करता है, पता नहीं क्यों। सिंपल से मीन मीडियन मोड में हमें फॉर्मूले याद करने होते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को। अलग से एक वीडियो बना के रखा हुआ है जो कि हर बार हम TELEGRAM में डाल देते हैं, आप जाके देखना। तो यहां कहता है दिए गए बारंबारता बटन की माध्यिका ज्ञात करो, तो फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो फॉर्मूला इसमें यह लगेगा, बहुत प्यारा फॉर्मूला है, बड़े आराम से। मीडियन बराबर लोअर लिमिट एन बाई टू संचय बारंबारता यानी CF upon frequency into height. अभी सब समझ में आ जाएगा ये वैल्यू कौन सी होती है। अब यहां सीएफ क्या होता है पहले तो ये समझना है। देखो सीएफ क्या है कि इसको जोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे। जैसे ये दस है, दस में आठ जोड़ा अठारह, अठारह में सात जोड़ा पच्चीस, पच्चीस में नौ जोड़ा चौंतीस, चौंतीस में बारह जोड़ा छियालीस। तो ये एक तरीके से सारे के सारे सीएफ बन गए, संचय बारंबारता। लेकिन यहां पर कौन सा लेंगे अभी समझ में आएगा। एन क्या है, ये 46, यानी एन बराबर 46 है और हमें एन बाई टू चाहिए होगा यानी 23। अब देखो 23 वाला टर्म्स हमारा कहां आएगा, 23 वाला टर्म्स यहां 18, वो इस पोर्शन में आएगा, 23 वाला टर्म्स इसी में आएगा, इस रेंज में। समझ में आया कि नहीं आया? 25 वाली रेंज में आ जाएगा। अब 25 वाले में आ गया तो जो इसके ऊपर ये लिखा है इसे एफ बोलेंगे, इस पोर्शन को एफ बोलेंगे। ध्यान देना, इससे पहले वाले पोर्शन को इसे सीएफ बोलेंगे, इसे हम लोग लोअर लिमिट बोलेंगे, इसे हम लोग हाइट, दोनों का अंतर हाइट यानी एच बराबर 10 बोलेंगे। बस एन तो आपके सामने है, खेल जाओ। तो लोअर लिमिट हमारी हो गई कितनी, 20, एन बाई टू तेईस हो गया, सी एफ अठारह हो गया, एफ सात हो गया और एफ सात हो गया।
और हाइट हमारी 10 हो गई, तो 20 ऐसे, 5 यानी 50 बटा 7, 140 50, 190 बटा 7 आंसर आ जाएगा। सिंपल सरल तरीके से कई बार इस समाज को ये पढ़ाया है हमने। तो 190 अपॉन 7 सारा खेल है प्यारे दोस्तों, इसका फॉर्मूला याद होने का, अगर याद है तो ही बना पाओगे, अन्यथा खेला होता रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 के बाद क्वेश्चन नंबर 6, प्यारा क्वेश्चन है, हाँ प्यारा है, एक स्टार लगा देना है। कहता पी क्यू आर एक कार को 9 18 12 दिन में कर लेते हैं, यानी P can do a piece of work in 9 days, Q 18 और आर 12 दिन में। तो पहला उद्देश्य तो जानते होगे, इसका एलसीएम लोगे, नौ को 36 ले लो, 9 से भाग दोगे 4, 18 से 2 और 12 से 3, ये इनकी क्षमताएं हो जाएंगी। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं, वे कार शुरू करते हैं जिसमें P पहले दिन कार करता है, Q दूसरे दिन कार करता है, R तीसरे दिन कार करता है। यानी पहले दिन मैंने काम किया, दूसरे दिन आपने, तीसरे दिन आपके पड़ोसी ने, मुद्दा खत्म। तो हम तीन तीनों दिन अलग अलग काम कर रहे हैं, 4 2 6 3 9, यानी तीन दिन में, यानी तीन दिन में 9 लड्डू बन जाते। बोलो हाँ। फिर इस चक्र को कार पूरा पूरा होने तक जारी रखा जाता है, यानी जो ये पैटर्न चल रहा है P Q R P Q R फिर से जारी रखा जाता है। तो अब कब पूरा होगा, तो काम करना है 36, हुआ है 9, तो 9 में किसका गुणा करें 36 जाए, तो कहोगे 4 का, इसमें भी 4 का कर दोगे, यानी 12 दिन में पूरा का पूरा कार निपट जाएगा। 12 इज द राइट आंसर. यानी इस क्वेश्चन का आंसर प्यारे दोस्तों 12 दिन आएगा, 12 दिन। क्वेश्चन नंबर 6 का जो सही आंसर होगा वो 12 दिन आएगा। सिंपल सरल तरीके से आपको ये समझा दिया गया है, समझ गए। क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 7, किसी गांव की जनसंख्या 4 लाख थी, पहले वर्ष में 20% की वृद्धि, दूसरे वर्ष में 30% की वृद्धि, तो 2 वर्षों के बाद कितना? आप सिंपल वे में कर लो। थोड़ी देर पहले जब हमने पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, करने के कई तरीके होते हैं, एक बात को याद रखना, जब हमने पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था तो वहां पर हमने रेशियो प्रोसेस से भी बताया था, बोलो हाँ। तो इस क्वेश्चन को हम रेशियो से कर लेते हैं, थोड़ा बेहतर समझ में आएगा।
बीस परसेंट की वृद्धि यानी एक बटा पांच, यानी पहले जनसंख्या पांच थी आज छह हो गई। दूसरे वर्ष में तीस परसेंट की वृद्धि यानी तीन बटा दस, पहले जनसंख्या दस थी और आज तेरह हो गई। प्यारे दोस्तों ध्यान देना, इनका गुणा कर लो, यानी पचास से तेरह छंग अठहत्तर हो जाएगा, पांच गुणे दस पचास, छह गुणे तेरह अठहत्तर हो जाएगा। और मेरे दोस्तों याद रहे, यही पचास बराबर चार लाख के, यही पचास बराबर चार लाख के, यही पचास बराबर चार लाख के, तो जीरो से जीरो काटोगे, चालीस हजार में पांच का भाग दोगे, आठ पांच चालीस, यानी आठ का गुणा हो जाएगा। बोलो हाँ। तो अठहत्तर का मान चाहिए तो इसमें भी आठ का गुणा कर दो और तीन जीरो लगा दो, एक दो तीन अठहत्तर चौसठ छह हासिल, आठ सत्ते छप्पन और छह बासठ, छह लाख चौबीस हजार इज द राइट आंसर. तो क्वेश्चन नंबर सात का जो आंसर आएगा वो छह लाख चौबीस हजार आएगा। एक प्यारा क्वेश्चन है जो कि मैंने आपको करा दिया है, बोलो मुस्कुरा के हाँ। तो इन चीजों को आप देखोगे जानोगे तो आपको बेनिफिट होगा। तो छह लाख चौबीस हजार is the right answer of this one. Clear? नीचे दी गई सर्व समीकाओं में से कौन सी सत्य नहीं है? तो ये तो आपको मालूम ही होगा, sine square theta cos square theta one होता है, ये ट्रू होता है, ये फॉल्स है, ये ट्रू, ये ट्रू, ये तो बचपन में रटाया गया है कि ये तो होता ही नहीं ना, बाकी तो प्रॉपर्टी है भाई। Cosec square theta minus cot square theta one होता है, sec square theta minus tan square theta one होता है, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। ये तो तीन ट्रू है, एक फॉल्स है, समझ गए? ये तो बचपन की क्या है, यादें हैं। कहता है इसका आभाज गुणनखंड क्या होगा। देखो आपको हम सही बताएं, ग्रुप डी वाले बच्चे अगर प्रीवियस ईयर सही से नहीं लगाएंगे उनको पेपर डसना चालू कर देगा। इसका रिव्यू हम अंत में जरूर देंगे इस सेट का, क्योंकि कई ऐसे सेट मिल जाएंगे जहां खेला हो जाएगा। अब जैसे यही क्वेश्चन है, अब ग्रुप डी का बच्चा जो तैयारी कर रहा है रेलवे की, वो इसके फैक्टर करने बैठेगा तो डस लेगा, <laughs> हम ही को डस लेगा, दूसरी बात छोड़ो। अब देखो थोड़ा दिमाग लगाओ, हाँ हमें भी नहीं मालूम है, हम आपको दिमाग देंगे सिर्फ। देखो हम इतना जानते हैं कि हमारे घर वाले, मतलब हमको बताया जाता है कि 25 का अगर मल्टीपल हो तो लास्ट में 25 हो, 50 हो या 75 हो या 2 जीरो हो, तभी वो 25 का मल्टीपल होगा। पहले बोलो हाँ, ना ना बोलना, क्योंकि अपनी टेक्नोलॉजी के ज्ञान, इसमें ज्ञान लगेगा। तो मुस्कुरा के सभी ने कहा हाँ सर ये तो बात सही है, यहां जीरो पांच लिखा है बस, यानी ये पूरी संख्या सिर्फ 5 का मल्टीपल होगा, यानी ये एलिमिनेट हो गया क्योंकि यहां 25 लिखा है, देख रहे हो दया, और ये भी एलिमिनेट हो गया, यहां 25 लिखा है, यानी दो ऑप्शंस तो स्वाहा हो गए। ठीक है, देखो ज्ञान, सिर्फ ज्ञान से, एक्स्ट्रा सोचोगे तो खेला हो जाएगा। तो दो ऑप्शन से तो कोई लेना देना नहीं। ठीक है, अब यहां 3 की पावर 3 और 3 का स्क्वायर, बस इतना चेक कर लोगे तो जो आंसर होगा भाई, या तो 3 पावर या तो 2 पावर, उसी में से कोई एक टिक। तो 3, अब देखो यहां पर भी इसका मतलब 3 का स्क्वायर 3 का क्यूब, यानी ये 9 का मल्टीपल होगा। आप चाहे चेक कर लो, आठ पांच तेरह, चौदह पंद्रह और बारह सत्ताईस है, तो 9 से पहले इसको भाग दो, सिर्फ 9 से भाग देना है। तो 9 दुनिया 18, फिर आया 18, फिर 86 बचा, तो 9 नौ इक्यासी, फिर 58 बचा, न चौक चौवन, अट्ठावन बचा ना, फिर न चौक चौवन, फिर 40 बचा, न चौक छत्तीस, नौ पना पैंतालीस। अब देखो ये अगर 3 का मल्टीपल है तो फिर आंसर ए हो जाएगा, नहीं है तो डी हो जाएगा, बस इतना नहीं है, यानी इसका आंसर ये होगा। और जो जुझारू लोग हैं, नहीं जानते इन सब चीजों को, वो ये क्वेश्चन गलत कर देंगे। अब इसीलिए हमने नंबर सिस्टम पढ़ाया हुआ है, यूथ 2024 पढ़ा होगा आपने मुझसे। नंबर सिस्टम की थ्योरी क्यों पढ़ाई, जबरदस्त पढ़ाई, उसका कारण यही था कि जिस दिन अच्छा क्वेश्चन आएगा अच्छे अच्छों की हवा निकाल देगा। टफ नहीं है, यहां भाग दे के फैक्टर करना कष्ट में है, समझ गए। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना ना। अब कोई कहेगा सर 7 और 11 चेक करो, अरे कहाँ है चेक करें, हमने दो से निपटा दिया, मुद्दा खत्म, फ्री बैठे हैं का। क्वेश्चन नंबर 10, यदि द्विघात समीकरण इतने के मूल क्या है, समान है, मूल क्या है, समान है, तो P का मान क्या है। देखो अगर मूल समान है तो B स्क्वायर बराबर फोर ए सी होता है, बी स्क्वायर बराबर क्या होता है, फोर ए सी होता है, बोलो हाँ। तो यहां पर बी स्क्वायर यानी टू पी का स्क्वायर यानी फोर पी स्क्वायर हो गया, फोर ऐसे हो गया, ए वाला पोर्शन यानी टू माइनस पी ऐसे और टू माइनस पी और सी वाला पोर्शन माइनस का, तो ये माइनस सिंबल लगा हुआ है तो हम इस सिंबल को यहां ले आ रहे हैं, या ऐसा करते हैं हम यहीं रखते हैं जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो, ऐसे लिखते रहे, ठीक है। माइनस के सिंबल का प्रयोग, पी का मान चाहिए तो अब ये माइनस का सिंबल चाहो तो ऐसे लिख लो, चार ऐसे, इस माइनस का यहां गुणा करोगे जिससे आपको कोई कष्ट ना हो, इसलिए मैंने इसको ऐसे रखा। अब ठीक है ना, अब फैक्टर कर लो, चार ऐसे रखो, पी स्क्वायर माइनस का टू पी करने को तो मैं डायरेक्ट कर दूं, नहीं करूंगा, रेलवे ग्रुप डी का बच्चा है, मालूम चला धरने में बैठ जाए, ये क्या कर दिया, चार से चार ये तो जाते ही है ना। अब देखो पी स्क्वायर से पी स्क्वायर गया, अच्छा यहां पर ये दो का गुणा करना था, यहां टू पी एक्स्ट्रा लिख दिया ना, ठीक है। अब मेरे प्यारे दोस्तों ये वैल्यू आएगी माइनस का पी और ये आएगा माइनस का दो इज इक्वल टू जीरो, यानी पी बराबर माइनस टू आएगा। तो इसका right answer p is equal to minus two हो जाएगा। सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की गई। दस के बाद ग्यारह नंबर, यदि a प्लस बी अड़तालीस है, ए बी छप्पन है, a cube plus b cube का मान ज्ञात कीजिए। अब प्यारे दोस्तों अगर हमें इनका मान ज्ञात करना है, यदि a प्लस बी बराबर अड़तालीस है, ए बी छप्पन है, a cube plus b cube का मान ज्ञात कीजिए, हमें इसका मान निकालना है। अब बच्चों के दिमाग में ये आएगा सर इसके फैक्टर कर लो, आठ सत्ते छप्पन, आठ सात पंद्रह, यहां तो अड़तालीस है। तो मेरे दोस्त अब ये क्वेश्चन चाहता है कि चुपचाप शांति से मुझको सॉल्व करो तो ही आंसर बता पाओगे, अन्यथा तुमको हम डस लेंगे। आप कोई दिमाग लगा दे, देखो बहुत सारा दिमाग होता है आजकल बच्चों के माइंड में, यहाँ कुछ दिमाग सेट कर ले वो बात की बात है। फिलहाल आठ सत्ते छप्पन, अब या तो सात चौक अट्ठाईस, फिर वो तो दोनों का योग अड़तालीस करना हमारे लिए कष्ट में है पेपर के टाइम पे। बाकी फ्री बैठे हो तो हो सकता है आप कुछ ना कुछ लगा लो। फिलहाल इसका फॉर्मूला इस टाइप से याद करो, मैं तो पूरा मेहनत करके दिखाऊंगा। थ्री ए बी ऐसे ए प्लस बी इस टाइप से, यहां से ए प्लस बी कॉमन ले लो ऐसे, तो ये ब्रैकेट में रहेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का थ्री ए बी। अब हम लगा देंगे।
अब हम लगा देंगे भाई ए प्लस बी हमारा 48 है, 48 यानी 4 का मल्टीपल, 48 4 यानी 25 4 का मल्टीपल होता नहीं, 58 4 का मल्टीपल होता नहीं, दो तो स्वाहा हो गए। अब देखो पेपर वाला कितना दिमाग है, उसने क्या किया है, यहां पर हम स्वाहा कर देते, लेकिन अगर इसका डिजिटल सम और इसका डिजिटल सम सेम है, क्योंकि डिजिट उसने सब आगे पीछे ही रखी। देखो इसमें भी 1 2 5 2 8 का यूज, इसमें भी 1 2 5 2 8 का यूज, यानी उसने डिजिटल सम का रूल इसमें ना लगाओ ऐसा दिमाग लगा दिया। भाई दो तो एलिमिनेट हो गए, डिजिटल सम का जरूरत नहीं, लास्ट टू डिजिट देख लिया, 4 का मल्टीपल, यहां मुद्दा पैदा कर दिया। अब कोई कहेगा सर 8 का देख लो, 16 का देख लो, 16 का देख लो, हाँ 16 का देख लो, तो 16 का देखोगे तो 16 48 ही चला जाएगा, ये भी 16 चला जाएगा, सोलह फिर 16 और फिर 92 तो 80 128 दोनों चले जाएंगे, 10 लेगा आपको। हाँ चलो भाई करते हैं कैलकुलेशन। ए प्लस बी का होल स्क्वायर, 48 का स्क्वायर 50 से 2 कम 25 2 कम क्या 23 0 4 होता है। ए बी तो छप्पन तीना छत्तीस अट्ठारह पंद्रह एक सोलह, एक सौ अड़सठ घटाना होगा। देख रहे हो कितनी मेहनत कर रहा हूं मैं। 48, 14 में से 8 गया 6 आया, 9 में से 9 में से 6 गया 3 आया, 22 में से एक 2136 आ गया। यानी अब हमें 2136 में 48 का गुणा करना पड़ेगा, यही सत्य है। अब मुझे या तो हम 4 और 4 डिजिट करके खेलें या हम दिमाग लगा दें कि 48 का मतलब होता है 16 त्याय 48, तो मजबूरी है तो हम 16 का गुणा पहले कर देते हैं फिर 3 का कर लेंगे, 48 का पाड़ा तो मुझे आता नहीं। तो 16 छक्के 96 9 हासिल, 16 त्याय 48 और 9 57 5 हासिल, 16 5 21 2 हासिल, 32 2 34। और अब हम इसमें 3 का गुणा कर लेंगे, छत्तीस अट्ठारह सत्रह दूनी छत्तीस अट्ठारह सत्रह तिया इक्यावन और एक बावन, चौंतीस तिया एक सौ दो, यानी एक सौ दो पांच सौ अट्ठाईस आंसर।
तो कुछ क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे आ जाते हैं मेरे भाई, वहां कैलकुलेशन करनी ही पड़ती है। अच्छा क्वेश्चन है, ग्रुप डी के हिसाब से तो डसने वाला है, क्योंकि आजकल बच्चा क्या है, मैं आपको सही बताऊं, बच्चा चाहता है कि हर चीज का शॉर्टकट मिल जाए। आज यहां छप्पन लिख दिया, कल को सत्तावन लिख दे, तो भी तो दिमाग लगाना पड़ेगा ना। तो हमें इन सब चीजों पे ध्यान देना होगा, लॉजिक पर, ठीक है। अभी यूपी पुलिस कांस्टेबल हुआ, जिन बच्चों के बेसिक क्लियर नहीं थे उनके साथ खेला हुआ। अब ये क्वेश्चन दे दिया डसने वाला, तीन स्टार, ये सेट अच्छा है, अच्छा सेट। आधों को तो समझ ही नहीं आएगा, पर हम समझाने की पूरी कोशिश करेंगे। एक बेईमान दुकानदार चावल को पिचानवे रुपए केजी के क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है। ये दुकानदार कोई और नहीं, मैं यानी प्रकाश अवस्थी, मैं एक बेईमान दुकानदार हूं। मैं कहता हूं भैया मैं जितने पे लाता हूं उतने पे ही आपको देता हूं, बस ये मैंने बात आपको बता दी। यानी पिचानवे रुपए किलो हम खरीद के लाते हैं, हम पिचानवे रुपए में ही आपको देते हैं, व्यवहारी हो आप मेरे। लेकिन मैं हूं बेईमान, जिस बाट का उपयोग करता है वहां एक केजी लिखा होता है, देख लो बाट में एक केजी लिखा है, जबकि उसका वास्तव में उसका वजन, यहां वास्तव में वजन 950 ग्राम होता है। यानी आप आए सर जी एक किलो टमाटर दे दो, सर जी कहते हैं हम जितने में लाए उतने में तुमको दे रहे हैं, लेकिन सर जी है बेईमान, आपको हम दे रहे हैं 950 ग्राम, नहीं समझे, एक किलो दे दो, हम दे रहे हैं 950 ग्राम। तो सीधी सी बात, हम 50 ग्राम का घपला कर रहे हैं ना, वही मेरी कमाई, ये घपला वाली कमाई है, समझ गए ना। यहां क्वेश्चन ने एक बात और बोल दी है, इसलिए क्वेश्चन अच्छा है। कहता है इस प्रकार उसे 100 किलोग्राम के वास्तविक वजन वाले, अब यहां मुद्दा है, ये शब्द बोलते ही खेला कर दिया, वास्तविक वजन वाले चावल को बेचने पर होने वाला लाभ ज्ञात करो। अब सुनना, एक एक लाइन को डिकोड। मैं कोई चीज पिचानवे रुपए में लाता हूं और पिचानवे में ही बेचता हूं, यानी मैं तो सही ला रहा हूं ना माल, तभी तो पिचानवे बेच रहा हूं, मैं घपला कर रहा हूं वो बात की बात है। यानी मैं पिचानवे रुपए किलो कोई चीज लाया, कितना लाया, 100 केजी माल लाया, कितना लाया, 100 केजी माल लाया। यानी मेरी जो एक्चुअल कॉस्टिंग है बिल्कुल 100%, कोई बेईमानी की नहीं, तो मेरी कॉस्टिंग है पिचानवे सौ रुपया। मैं 100 केजी माल लाया पिचानवे रुपए के हिसाब से, तो यानी पिचानवे सौ रुपया मेरी जेब से गया। लेकिन मैं समाज को दिखा रहा हूं कि मैं जितने पे लाता हूं मैं उतने पे ही बेचता हूं, और आप आए कहते सर जी एक किलोग्राम दे दो तो हजार ग्राम होता है, मैं आपको चिपका रहा हूं नौ सौ पचास ग्राम, यानी यहां पर मैं पचास ग्राम का घपला कर रहा हूं, वही मेरी कमाई है। लेकिन मैं ये बोल रहा हूं, मैं चिल्ला रहा हूं आपको, भैया मैं जितने पे लाता हूं मैं उतने पे ही बेचता हूं। यानी ये जो एक किलो बेच रहा हूं वो मैं पिचानवे रुपए किलो बेच रहा हूं, समझ गए ना। अब खेला देखो, यहां पर मेरे तरीके को समझना कभी गलत नहीं होगा। देखो इसने यहां वास्तविक वजन बोल दिया, वास्तविक वजन मतलब यहां पर 100 किलोग्राम होना चाहिए, तो मैं यहां पर घपला कर रहा हूं। तो अगर मैं यहां पर एक ग्राम बेचूं, एक ग्राम की कमाई तो हजार अपॉन पिचानवे हो जाएगा सेलिंग प्राइस, ए नौ सौ पचास, भाई नौ सौ पचास के इधर भाग दो इधर तो एक ग्राम, लेकिन हमसे एक्चुअल में सौ किलोग्राम भिजवाना है, कितना, सौ किलोग्राम। तो यहां पर मैं अब सौ केजी का गुणा कर रहा हूं, तो यहां जब मैंने सौ केजी का गुणा किया तो यहां पर भी अब सौ केजी का गुणा हो गया, समझ गए। और एक और बात, एक किलोग्राम की वैल्यू, एक किलोग्राम की वैल्यू पिचानवे रुपया है, क्योंकि जितने पे ला रहा हूं उतने बेच रहा हूं, यानी 95 का यहां गुणा और कर दिया, केजी हटा दिया, अब ग्राम केजी सब हट गया, अब ये सब रुपया में कन्वर्ट हो गया। पहले फिर समझो, यही बच्चा सोचेगा सर वाई दिस कोलावरी, आप आए कह रहे हो सर एक किलोग्राम दे दो, तो हमने उसको एक किलोग्राम बोला, हमने हजार ग्राम लिख दिया, हम आपको बेमानी कर रहे हैं नौ सौ पचास ग्राम दे रहे हैं, पचास ग्राम कम तोल रहे हैं ना। तो अगर हम एक ग्राम आपको बेचे तो एक ग्राम में एक तरीके से एक हजार बटा नौ सौ पचास ग्राम होगा माल, मतलब आप मांगोगे इतना, हम देंगे एक ग्राम, असली मुद्दा ये। लेकिन आपने कह रहा सौ किलोग्राम वास्तविक वजन, वास्तविक मतलब एक्चुअल सौ किलोग्राम ही होना चाहिए जितना हम लाए, तो सौ किलोग्राम अगर यहां गुणा कर रहे हैं तो यहां सौ किलोग्राम, यानी यहां आप जो मांगोगे, अगर मांगोगे एक्चुअल कंडीशन तो सौ गुणे हजार, सौ, हजार गुणे सौ बटा नौ सौ पचास का गुणा कर लेना, इतना माल मांगा और हम आपको सौ केजी दे रहे हैं, असली मुद्दा ये। लेकिन एक केजी का प्राइस क्या है, पिचानवे रुपया है, तो इसमें पिचानवे का गुणा करना होगा। अब कोई मुद्दा नहीं, बस कैलकुलेट कर लो, दैट्स वाई थ्री स्टार क्वेश्चन, कुछ नहीं करना, एक जीरो से एक जीरो, पिचानवे से पिचानवे, सौ गुणे सौ यानी दस हजार रुपया, यानी पिचानवे सौ रुपए की चीज हमने दस हजार में बेची, पांच सौ रुपया कमाया। ये वो तरीका है जो बिल्कुल एक्चुअल इसको समझाता है, एक्चुअल समझाता है, ये याद रखना। तो पांच सौ रुपया आंसर। बाकी समझाने के कई और तरीके हैं इसमें कि भैया भैया मान लो पिचानवे सौ तो एक केजी में पांच रुपए, एक मतलब एक तरीके से एक केजी में पांच तो सौ केजी में पांच सौ रुपए। पर वो तरीका वास्तव में सही नहीं है। और मैंने भी एक आध किताब पढ़ाई तो मैंने वही तरीका बता दिया है, क्योंकि वास्तव में वो तरीका सही नहीं, बस आंसर आ गया तो बच्चा खुश है, समझ गए। एक्चुअल तरीका ये है, ठीक है। द्विघात समीकरण के मूलों का योगफल ज्ञात करो। मूलों का योगफल, मूलों का योगफल क्या होता है? सम ऑफ द रूट्स, यानी अल्फा प्लस बीटा। अब ये होता है माइनस का बी अपॉन ए, यानी अट्ठाईस बटा सात माइनस में, यानी माइनस का चार हो जाएगा। अट्ठाईस बटा सात और माइनस का सिंबल लग गया तो माइनस का चार तेरह का आंसर हो जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। ये क्वेश्चन, ये डेटा, डेटा दिख रहा होगा। कहता है 2020-2021 में एक कंपनी द्वारा आयात किए गए मोबाइल इतने हैं, ठीक है। क्वेश्चन कहता है 2020 से 2021 के दौरान आयात किए गए मोबाइल फोनों में से इनमें से किस प्रकार के मोबाइल फोनों की संख्या न्यूनतम प्रतिशत परिवर्तन हुआ? न्यूनतम प्रतिशत परिवर्तन। अब एक बात को समझो, इसका अंतर पांच है, इसका अंतर साढ़े तीन है, इसका अंतर दो है, इसका अंतर दो है, इसका अंतर दो है, लेकिन यहां पर सबसे ज्यादा इफेक्ट इसको डालेगा। सर क्यों? क्योंकि इन सब में सबसे बड़ी वैल्यू ये है और उसमें दो का अंतर है। नहीं समझे आप, पहले ये बताओ, एक पिज्जा के तीन टुकड़े करो, एक पिज्जा के पांच, तो ज्यादा किसमें मिलेगा? तो सर तीन में मिलेगा। अब यहां पर तीस से अट्ठाईस और चौंतीस से छत्तीस, तो अंतर भले दो है पर यह बड़ी वैल्यू है, तो इसमें न्यूनतम अंतर आ जाएगा। सर समझ में तो बिल्कुल नहीं आया, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं। आप पच्चीस से तीस हुआ, यानी पांच बटा पच्चीस वृद्धि हुई घटी हुई उससे मतलब नहीं है, यहां पर अंतर चाहिए। तो पच्चीस से तीस पांच, और किससे कंपैरिजन करोगे? पच्चीस से, गुणे सौ, सब में सेम है तो इसलिए सौ काट दे रहे हैं। अंतर साढ़े तीन, कंपैरिजन अट्ठाईस पॉइंट पांच से। अब देखो अंतर दो का कंपैरिजन तीस से, अंतर दो का कंपैरिजन चौंतीस से, अब समझ में आएगा, अंतर दो का कंपैरिजन छब्बीस से। जो हम अभी पिज्जा वाला एग्जांपल ले रहे हैं, अब बताओ दो के चौंतीस टुकड़े करोगे और दो के छत्तीस, दो के तीस, सबसे कम किसमें मिलेगा? तो दो के चौंतीस टुकड़े में मिलेगा, यानी ये इन इन सब में तो ये हो गया। अब यहां पांच के पच्चीस करो, यहां दो के चौंतीस करो, ये भी स्वाहा, यहां साढ़े तीन, यहां दो के चौंतीस, ये भी स्वाहा, यानी दो के चौंतीस वाला हमारा सबसे कम आएगा परिवर्तन। प्लस माइनस नहीं देखना, अब वैसे तो इसमें इंटू हंड्रेड करके सॉल्व करना है, वो सब नहीं, ऑब्जर्वेशन से ही समझ में आ गया, डी एम वाला आंसर हो जाएगा। समझ गए तरीके सीखो।
ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, कहता है त्रिभुज एबीसी में बी और सी के आंतरिक समद्विभाजक डी पे मिलते हैं, ए का मान इतना, यानी आपने थ्योरी पढ़ी होगी, बहुत बताया है, कुछ नहीं होता इसमें। ए बी सी ऐसे है, अब इसका इंटरनल एंगुलर बाइसेक्टर अंतःकोण समद्विभाजक, इसका अंतःकोण समद्विभाजक कहां मिल रहा है, डी पे मिल रहा है। ये अगर 75 है तो ये वाला एंगल जो होता है, समाज ये कहता है 90 प्लस एंगल ए बाई टू होता है, 90 75 का आधा साढ़े सैंतीस होता है और 127.5 हो जाएगा। यही इसका आंसर हो जाएगा। 127.5 is the right answer. Clear है? तो 15 भी क्लियर हो गया। फिर से डीआई कहता दिया गया वृत्तीय ग्राफ एक विशेष वर्ष के दौरान एक प्रसिद्ध निजी अस्पताल के विभिन्न विभागों के विशेषज्ञों के केंद्र के कोण के रूप में दर्शाता है। उस वर्ष के दौरान पूरे अस्पताल में चिकित्सकों की कुल संख्या 120 थी, तो अस्पताल में पैथोलॉजिस्ट की संख्या, हाँ अब मेरा मालूम है हॉस्पिटल से बहुत लेना देना है, ग्रेटर नोएडा के मैं सभी बड़े बड़े हॉस्पिटल में जा चुका हूं। हाँ वो बात अलग है, इलाज फ्री में करवाता हूं जाके, ठीक है, और मैं जा चुका हूं बड़े बड़े JP hospital, Yatharth hospital, Kailash hospital, Sharda hospital, ठीक है, बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं ग्रेटर नोएडा में, सब जगह। अब इलाज इसलिए फ्री, सेंट्रल गवर्नमेंट का कार्ड बना है तो मम्मी का कराते हैं, तो जाते हैं, बड़े वीआईपी बने हैं। हाँ तो पैथोलॉजिस्ट की संख्या देख लो कितनी है, अरे मेरे टाइपिस्ट, ठीक है, पैथोलॉजिस्ट यानी 45 डिग्री यहां पर दिख रहा होगा, हाँ दिख रहा है 45 डिग्री। अब 45 डिग्री अगर इसके हिसाब चलेंगे तो पूरा सर्कल 360 डिग्री का होता है, तो 360 से भाग दे देंगे और गुणे 120, 45 से ये 8 बार में 120 बटा 8, 15 आंसर आ जाएगा, यानी 15 is the right answer of this one. का ऋणात्मक मूल ज्ञात करो, ठीक है, find the negative roots of this one. देखो पहली बात तो ये देखो पूरी इक्वेशन 3 से डिविजिबल है, तो पहले ही डिवाइड कर दो, x square plus four x minus का पांच इज इक्वल टू जीरो। अब इसके फैक्टर करो, आने वाले समय में मैं आर एस अग्रवाल का पढ़ाऊंगा नवीन गणित का, प्लस माइनस है तो माइनस प्लस हो जाएगा, पांच तो पांच इक्कम पांच, एक पांच होगा, एक एक होगा, स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं है तो यही निगेटिव हो जाएगा, minus five is the right answer. अब सम ऑफ द रूट दोनों को जोड़ोगे माइनस चार माइनस होता है माइनस प्लस, गुणा करोगे तो ये आएगा, ठीक है।
यदि किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का, अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, आमने सामने के कोणों का सम 180 डिग्री होता है। सर ये क्या है, ये क्या है, देखो कुछ भी बना दो अंदर, बस चारों पॉइंट को टच करना चाहिए। देखो इसे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। अब इसमें चारों पॉइंट सर्कल को टच कर रहे होते हैं, आमने सामने के कोणों का सम 180 डिग्री होता है, सीधे याद रखना, ठीक है। तो ये 3 7 है, 10 10 बराबर 180 के, 1 बराबर 18 के, तो दोनों में से बड़ा तो 18 गुणे 7, 8 सत्ते छप्पन, समझ गए ना, 126 डिग्री आ जाएगा। 18 सत्ते 126 डिग्री। यही प्यारे दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ेंगे। आजकल ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन हो गया, औसत चाल ज्ञात करो। यदि एक व्यक्ति 90 की किलोमीटर की दूरी 45 kmph की स्पीड से 150 किलोमीटर की दूरी 50 kmph की और पूरी यात्रा औसत चाल। देखो ये हमने बहुत बढ़िया पढ़ाया है यूथ 2024 में। हमने आपको बताया है कि एवरेज कई तरीके से, ये तो पहला तरीका है, एवरेज स्पीड बराबर total distance upon total time होता है। Total distance upon total time, distance 90 और 150, 90 150, इसका योग 240 किलोमीटर होता है। 90 150 240, ये तो टोटल डिस्टेंस। अब टोटल टाइम के बारे में तो 90 बटा 45 दो घंटा और 150 बटा 50 3 घंटा, यानी 240 बटा 5 48 आ गया। 48 kmph is the right answer. Question number 19 का जो सही आंसर है 48 किलोमीटर प्रति घंटा आएगा। प्यारा क्वेश्चन, यदि 108 36 का जीसीडी मतलब ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर, यानी एचसीएफ को ही जीसीडी बोलते हैं, हाईएस्ट कॉमन डिवाइजर्स, ठीक है, यानी 108 और 36 का जीसीडी जो भी है, अब साफ साफ जीसीडी इसका यानी एचसीएफ 36 ही है, तो हमसे कह रहा है एक्स और 72 का भी एचसीएफ वही होगा। एचसीएफ क्या होना चाहिए, 36 होना चाहिए। तो सीधी सी बात है, ये जो एक्स की वैल्यू होगी ये 36 का मल्टीपल होगी, तभी पॉसिबल है। तो 36 का मल्टीपल, एक तो स्वयं 36 है, अब 36 दूना 72, अब यहां मल्टीपल तो है लेकिन 36 के मल्टीपल बाद जो बगल में संख्या होगी।
समझ गए ना? वो जो बगल में संख्या होगी वो इसके मल्टीपल में नहीं होनी चाहिए। हाँ, इसका मल्टीपल समझो, यहां मान लो दो रख दो, छत्तीस दूना बहत्तर, तो एचसीएफ बहत्तर हो जाएगा, तो यानी इसका आंसर छत्तीस आएगा। फिर से समझना, एक सौ आठ छत्तीस का एचसीएफ छत्तीस, पहले बोलो हाँ, या मोटा मोटा ये समझ लो कि ये जो बगल में छत्तीस दूना बहत्तर, ये दो का मल्टीपल नहीं होना चाहिए, जो बगल में संख्या है वो दो का मल्टीपल नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो सकता है। छत्तीस त्याएं कर लो, छत्तीस पंजा कर लो, छत्तीस अट्ठा कर, ए, सत्ता कर लो, समझ गए ना, दो का मल्टीपल नहीं, क्योंकि छत्तीस दूना बहत्तर ये तो ये वही बन जाएगा। अब कह रहा है एचसीएफ छत्तीस, तो छत्तीस का मल्टीपल होगा एक्स, लेकिन जो बगल में जो इसके साथ जो मल्टीप्लाई संख्या है, अब जैसे यहाँ एक रख सकते हो, तीन रख सकते हो, पांच रख सकते हो, सात रख सकते हो, ग्यारह नौ रख सकते हो, ग्यारह रख सकते हो, लेकिन दो के मल्टीपल नहीं रख सकते हो, ये याद रखना बगल में। तो छत्तीस बहत्तर, तो बात छत्तीस दूना बहत्तर ये नहीं हो सकता, बाकी चौबीस बारह है तो उनका मुद्दा ही नहीं है। ये तरीका है इसको प्रॉपर सही ढंग से समझाने का। सिंप्लीफिकेशन मोहब्बत से करो हमेशा। कहता भैया इसको सॉल्व करो, निम्नलिखित का मान ज्ञात करो, इसका मान एक बटा पांच हो जाएगा सीधे, और ये पांच ऐसे, यानी ये कट के एक हो गया। अब एक से इसमें भाग दोगे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, एक बटा चार, दो बटा पांच, और ये माइनस का दो बटा पांच, इनका हैप्पी बर्थडे हो गया, एक बटा चार आंसर इक्कीस का। एक व्यक्ति ने कुछ फल तीस रुपए में चालीस की दर से खरीदे, उन्हें बीस रुपए में सात की दर से बेचे, तो उसका प्रतिशत लाभ सिंपल है। देखो तीस रुपए में चौदह, तो तीस बटा चौदह हमारा सीपी हो गया, और बीस में सात तो बीस बटा सात एसपी हो गया, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर देखो मेरे भाई, तीस बटा चौदह, बीस बटा सात, दो का नीचे गुणा कर लो, दो का ऊपर कर लो, तो दोनों का बेस खत्म, जीरो से जीरो, यानी तीन की चीज चार में, एक बटा तीन गुणे हंड्रेड, तैतीस सही तीन बटा एक बटा तीन परसेंट। तो ये आंसर हमारा बी वाला मिलता है बाईस का thirty three point three three percent. सदाबहार क्वेश्चन है, अब ये तो सबको आना ही चाहिए, समझ गए ना प्यारे देशवासियों। एक मिश्रण दस लीटर मात्रा में दूध और पानी का रेशियो ये है। अब देखो हमसे कह रहा है मिल्क और वाटर का रेशियो थ्री इज टू टू है, और यह अनुपात दो और तीन करना है, तो मिश्रण में कितना पानी मिलाया जाए, दो और तीन करना है, कितना पानी मिलाया जाए, मिला क्या रहे वाटर।
और शुरुआत में 10 लीटर था। देखो वाटर 2 से 3, मिल्क तो मिलाया नहीं, तो ये पहले जो था वो 10 लीटर था, ध्यान रखना। 3 से 2, 2 से 3, तो मिलाया वाटर, मिल्क तो नहीं, तो मिल्क बराबर कर लो। तो यहां पर भी 6, यहां पर भी 6, अब ये 4 से 9 हुआ, यानी 5 यूनिट मिला दिया। अब यही 5 यूनिट का मान चाहिए। और बच्चा बच्चा जानता है कि ये 10 बराबर 10 के, तो 5 बराबर 5 के। और अगर आपको मिक्सचर एंड एलिगेशन में एक्सपर्ट बनना है, समझे नहीं, चाहे रेलवे हो, चाहे एसएससी हो, चाहे कोई भी एग्जाम, मेरे सजेशन पे नवीन अंगणित आर एस अग्रवाल का आप लोग पढ़ लेना। Example, exercise A, exercise B, trust करो मुझ पे, ठीक है। आप खुद उसका फीडबैक वहीं पर जाकर देखना कैसा लगा, समझ गए ना। हर किताब से बेहतर मुझे नवीन अंगणित का मिक्सचर एलिगेशन लगा, ठीक है। लेकिन आप पूरे पढ़ना उसके लेक्चर, हर एक क्वेश्चन, ये नहीं कि सर एक्सरसाइज कर ली एग्जाम्पल देखे नहीं, एक्सरसाइज ए कर ली बी देखी नहीं, फिर नहीं, सब पढ़ना, ज्यादा सब मिला के 60 क्वेश्चन के आसपास है। आत्मा खुश हो जाएगी, आत्मा इतनी खुश हो जाएगी, क्या ये तो फर्जी चैप्टर हुआ करता था, क्योंकि इसका कुछ पोर्शन रेशियो में भी काम करता है ना, इसलिए। Point four three six three six three six ऐसे पढ़ाऊंगा नवीन अंगणित पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। दशमलव चार तीन छह, अब यहां पर यह संख्या 36 बार बार आ रही है, दशमलव चार थ्री सिक्स ये संख्या बार बार आ रही है। तो हमने बताया कि जितने पे छतरी उतने नौ, दशमलव के बाद 3 डिजिट यहां जीरो लगा लो, सारे सिंबल हटा दो, वो पार्ट घटाओ जो ना हो, चार सौ बत्तीस अपॉन नौ सौ नब्बे। अब यहां और काट लो, 9 से काटोगे तो 110, 9 से काटोगे नौ चौको छत्तीस, नौ अट्ठे बहत्तर, यानी चौबीस अपॉन पचपन आ जाएगा। चौबीस अपॉन पचपन is the right answer of this one. Question number 24 का जो सही आंसर है वो आपके क्लियर ना, ना क्लियर ना, this is the right answer of this one. एक बेलन की आधार त्रिज्या 7, ऊंचाई इतना, बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 11 का मल्टीपल देखो, हाँ 11 का मल्टीपल यही है, यही आंसर हो गया। सर मजा नहीं आया, तो मजा देखो, total surface area 2 pi R R plus H होता है, दो ऐसे पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, हाँ मजा मतलब पूरा सॉल्व करो, आठ सात पंद्रह आई से ये चौवालीस, चौवालीस गुणे पंद्रह छह सौ साठ होता है।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक निकटतम लगभग वाला मान है? इसे 16 बोलोगे, इसे 4 बोलोगे, इसे 14 बोल दोगे, इसे 5 बोल दोगे। 14 25 70 और ये 12 आ गया, यानी 82 इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर 82 बोलेगा ये समाज। यहां देख रहे हो, डरा दिया, इतना पावर, लेकिन ये किसी की पावर अगर जीरो होती है तो उसे 1 बोलते हैं, समझ गए ना? डरा दिया, बच्चा डर गया, नो आंसर। कहता है इतने के योग को इससे घटाया गया, देख रहे हो इससे घटाया गया, यानी 12x माइनस जेड से घटाना है हमको इसका योग 2x, तो s माइनस माइनस का 3x हो गया, माइनस three y minus three y हो गया, सात चार ग्यारह जेड। अब ये घटाना तो हो गया मेरे भाई, ज्यादा सोचना ही नहीं। बारह एक्स माइनस तीन एक्स, ये पंद्रह एक्स आएगा। पंद्रह एक्स से हमारा स्टार्टिंग होगा, वो एक ही ऑप्शन दिख रहा है, पंद्रह x plus three y minus का बारह जेड, और बाकी मुझे ऑप्शन दिख ही नहीं रहे, तो यही आंसर हम घोषित कर देंगे। अगर आत्मा तृप्त ना हो तो फिर पूरा चेक कर लो, minus minus plus three y minus z minus का ग्यारह जेड, तो माइनस का बारह जेड आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? उम्मीद है ये सेशन आपको समझ में आया होगा। बाकी Prakash Sir math ऐप को इंस्टॉल कीजिए, वहां बहुत सारा मटेरियल नाम मात्र के शुल्क में अवेलेबल है, आप उसे देख सकते हैं। अच्छा लगा तो बाय भी कर सकते हैं। धन्यवाद।